तो बच्चों देखो आपका अगला क्वेश्चन है। तो अगले क्वेश्चन पे आपसे क्या बोल रहा है, GrowMore Plantation, कोई एक ऐसी कोई संस्था है, कोई ऑर्गेनाइजेशन है, हैव टू रेक्टेंगुलर फील्ड, उनके पास दो रेक्टेंगुलर फील्ड है on the same width but different length, मतलब उसकी आपकी विड्थ तो सेम है पर लेंथ एक की ज़्यादा बड़ी है बेटा और एक की थोड़ी छोटी है, इस तरह से। समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर प्लांट रखने हैं बेटा आपको, तो जाहिर सी बात है इसमें प्लांट कम आएंगे, इसमें प्लांट कम आएंगे और इसमें प्लांट ज़्यादा आ जाएंगे बेटा, यहाँ पर प्लांट ज़्यादा आ जाएंगे। ओके, तो ये हो गया। तो अब आगे बढ़ते हैं, क्या बोल रहे हैं, they are required to plant 84 tree in smaller, smaller में 84 ट्री को रखना है और 231 ट्रीज को इन द लार्ज फील्ड, ठीक है। In both field the tree will be planted in the same number of rows, same number of rows में ज़रूर रखना है, but in different number of column, column भले ही अलग-अलग हो। अब इस क्वेश्चन में सबसे पहले आपको पता होना चाहिए रॉज कॉलम क्या होते हैं। देखिए जब हम ऐसे चलते हैं इस तरह से, R one, R two, R three, R four, तो उन्होंने क्या कहा है, इन्होंने कहा है कि जो नंबर ऑफ रोज है वो क्या होने चाहिए आपके, सेम होने चाहिए, सेम नंबर ऑफ रोज। तो यहाँ पर यही होगा, अगर मैं यहाँ पर भी बनाऊंगा दूसरे वाले फील्ड के लिए तो रोज तो सेम होने चाहिए बेटा, ठीक है, R one, R two, R three, R four, पर इन्हें बेटा कॉलम बोलते हैं, C one, C two, C three, C four. Okay, ये जैसे C one, C two, C three, C four, C five, C six, इस तरह चलने को। तो अब इसने क्या बोला है, रॉज तो आपकी सेम होनी चाहिए, रॉज तो सेम होनी चाहिए दोनों में, यहाँ पर सेम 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 सेम, ये रॉज सेम होनी चाहिए, ओके, पर कॉलम अलग-अलग हो सकते हैं आपके। तो क्वेश्चन ने क्या बोला है, इधर आप कितना रख सकते हो, इधर आप 84 ट्री रख सकते हो बेटा, और इस फील्ड में कितने रख सकते हो, 231 ट्रीज रख सकते हो बेटा।
ओके, तो अब क्वेश्चन ने बोला है हमसे what is the most number of rows that can be planted, that can be planted in the, in this arrangement. तो भाई आप कितने अधिक से अधिक क्या रख सकते हो, रोज में रख सकते हो प्लांट को। तो जब अधिक से अधिक तो एच सी एफ निकाल लेंगे हम। तो H C F of eighty four, eighty four and two thirty one. तो बेटा इसका जल्दी से हम एच सी एफ निकाल लेते हैं। तो ये टू से जाएगा और ये कर लीजिए आप बेटा, ये कितने पे गया, फोर, ये टू, फिर टू से करेंगे तो टू और वन, फिर आप थ्री से करोगे इसको तो सेवन, सेवन से वन। ये कितने से जा सकता है बताइए, थ्री से कट सकता है, थ्री थ्री सेवन जा और फिर थ्री सेवन जा, फिर सेवन से वन वन, तो ये हो गया। तो एटी फोर के फैक्टर आए two into two into three into seven और टू थर्टी वन के आएंगे थ्री इंटू सेवन। तो बेटा थ्री कॉमन है और सेवन कॉमन है, तो एच सी एफ के थ्री इंटू सेवन बेटा तो ट्वेंटी वन हो गया, ये एच सी एफ आ गया। इसका मतलब ट्वेंटी वन रॉज आप दोनों में रखेंगे, इधर से भी ट्वेंटी वन रोज आएंगी और इधर से भी ट्वेंटी वन रोज ही आएंगी। ओके, सेकंड क्वेश्चन में क्या पूछा है, if the trees are planted in the number of rows obtained in part, ये तो हमने कर लिया था। How many column will each field have, अब इसमें कितने कॉलम होंगे, ये जो कितने कॉलम होंगे ये बताइए। अब क्या आपको पता है कि रॉज और कॉलम को, रॉज और कॉलम को अगर मल्टीप्लाई करें तो टोटल आता है, टोटल ट्री आ जाएंगे, है ना। तो, तो अगर इधर से हम करें, कितनी रॉज थी ट्वेंटी वन, तो यहाँ कितने कॉलम होंगे पहले वाले के लिए, और टोटल कितने थे बेटा एटी फोर। तो C equal to eighty four, C equal to eighty four by twenty one. Okay, तो कितने से जा रहा है, चार से जा रहा है, ये तो चार से उठ जाएगा, तो सी मतलब फोर कॉलम चाहिए पहले वाले के लिए। दूसरे वाले के लिए देख लीजिए, आर इंटू में सी, यहाँ कितना है टोटल भाई टू थर्टी वन था, तो आर कितना था यहाँ पे ट्वेंटी वन है, इंटू में सी, तो कितना हो जाएगा दूसरे वाले के लिए कॉलम कितने हो जाएंगे टू थर्टी वन अपॉन में ट्वेंटी वन। ओके, तो ये किससे कटेगा देखो एक बार, ये इलेवन वन ट्वेंटी वन twenty one हो जाएगा, ये वन और वन हो जाएगा, तो सी इक्वल टू इलेवन। तो इसका मतलब हुआ पहले वाले में कितने कॉलम रख सकते हो, कितने कॉलम में होगा, इस तरह से चार कॉलम में रखोगे और इस तरह से ग्यारह कॉलम में रखोगे। ओके, समझ में आ गया क्वेश्चन बेटा? ठीक।